नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dhauladhar updates में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल में देख चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में 19 अप्रैल 2020 की छह बड़ी खबरें जो है मैं आज आपके लिए जो है इस वीडियो में लेके आया हूं। तो इस वीडियो में हम आज आपको बताएंगे कि शिक्षकों को मिली राहत तो और मुलाजमों को जो है मिला तोहफा, बीएड प्रशिक्षुओं से संबंध करेंगे शिक्षक। तो पूरी जानकारी जो है आज आपको इस वीडियो में सही से जो है दी जाएगी। तो वीडियो पर एंड तक बने रहें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको जो है लेटेस्ट न्यूज़ की नोटिफिकेशन जो है हमारे चैनल द्वारा जो है सबसे पहले मिलती रहे। अभी तक जिसने लाइक नहीं किया है वो वीडियो को लाइक भी जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की सबसे पहले जो न्यूज़ है, तो हिमाचल में पहली बार रैंडम सैंपल से आए दो संक्रमित बने पहेली। कोरोना पॉजिटिव हमीरपुर की महिला और प्रिंसिपल न किसी के संपर्क में आए, न कोई यात्रा इतिहास, फिर भी जो है वो चिंताजनक जो है बात है। तो कैबिनेट में दिया जांच के निदेशक, तो दोनों चेकअप को पहुंचे थे अस्पताल। तो अगली न्यूज, कोरोना संकट के बीच हिमाचल कैबिनेट की बैठक, हजारों मुलाजमों को मिला नियमितीकरण का तोहफा। सरकार ने नए कोरोना एग्जिट प्लान पर की चर्चा, जल्द जारी होगा गाइडलाइन। तो सरकार और गैर सरकारी कार्यक्रमों में गुलदस्ते, टोपी, शॉल भेंट करने पर रोक। पीटीए पैट के नियंत्रीकरण नियमितीकरण पर स्थिति साफ नहीं। तो पचास हजार पीपीई किट, दस हजार एन नाइन्टी फाइव मास्क खरीदने के निर्देश जो हैं दिए गए हैं। तो ये शिमला सचिवालय में कैबिनेट की बैठक में मास्क पहने मुख्यमंत्री और अन्य। तो आप देखते हैं कि इन्होंने भी जो है कोरोना वायरस के चलते जो है पूरा पालन किया है, जो आदेश मिले हैं हमारे पीएम मोदी की तरफ से। तो नेक्स्ट न्यूज़, ऊना में एक और जमाती मिला कोरोना संक्रमित। प्रदेश में पॉजिटिव केस हुए थर्टी नाइन, बाईस एक्टिव मामले। अकेले में ऊना जिले में जो है सोलह संक्रमित जो है हो चुके हैं। तो कोरोना से जंग चंबा में चौबीस पुलिस जो है कर्मी और पांच होमगार्ड जवान क्वारंटाइन जो है कर दिए गए हैं। बिना मास्क ग्रहण निर्माण में जुटे छह लोगों पर केस। तो बिना मास्क पहने जो है उन पर जो है केस दर्ज हो गया है। तो आपको जो है मास्क पहनना जो है अनिवार्य कर दिया है हिमाचल प्रदेश सरकार ने। तो नेक्स्ट न्यूज़, पीटीए शिक्षकों के पक्ष में आए फैसले का स्वागत। तो पीटीए शिक्षक जो हैं उनके पक्ष में जो है फैसला आ चुका है। अस्थायी शिक्षकों को नियमित करने पर आने वाले वित्तीय खर्च पर मंथन शुरू। सरकार ने उच्च और प्रारंभिक शिक्षा निदेशकों निदेशालयों से मांग ब्यौरा, तो ब्यौरा मांगा है उन्होंने। और हाईकोर्ट ने पहली बार वीडियो कॉन्फ्रेंस से की मामले की सुनवाई। तो जैसे कि आपको पता है कि ये जो बारह हज़ार चार सौ बहत्तर शिक्षकों के लिए जो है हाई कोर्ट में जो है फैसला चला हुआ था, तो उसके बाद जो है हमारे जो सीएम है जयराम ठाकुर जी, उन्होंने जो है अगला फैसला लेना था। तो अब जो है उनको नियमित करने पर जो है आने वाले वित्तीय खर्च पर जो है मंथन शुरू जो हुआ है। तो नेक्स्ट न्यूज़, बीएड प्रशिक्षुओं से संवाद करेंगे एक डोल के सात शिक्षक। तो जो बीएड प्रशिक्षु हैं उनसे जो है एक डोल आईसीडीओल जो कि एचपीयू में है, तो मोबाइल पर दो से चार बजे के बीच करेंगे छात्रों की शंकाओं का समाधान। सात मई तक चलेंगे सेश, सॉरी सेशन एमए एजुकेशन के लिए भी शिक्षण कार्य शुरू। तो पूरी जानकारी बताते हैं डिटेल में हम आपको। तो इसमें इन्होंने बता रखा है यहाँ पे एचपीयू के एक डोल केंद्र के बीएड प्रथम वर्ष के प्रशिक्षुओं के लिए विभाग के सात शिक्षकों के साथ संवाद को कोर्स से संबंधित चर्चा के लिए सेशन शुरू किए हैं। यह सेशन 18 अप्रैल से 20 दिन तक जो है यानी 7 मई तक चलेगा। तो द्वितीय वर्ष के प्रशिक्षुओं के लिए 10 से 12 बजे तक शिक्षक उपलब्ध रहेंगे। इन्हें 20 अप्रैल से 9 मई तक ऑनलाइन शिक्षण कार्य करवाया जाएगा। बीएड के शिक्षक रोज दो से चार बजे तक जो है बीच प्रशिक्षुओं के मदद मार्गदर्शन को मोबाइल पर उपलब्ध रहेंगे। प्रशिक्षुओं को असाइनमेंट और सीसीए के लिए भी आवश्यक गतिविधियों को लेकर गाइड करेंगे। तो संस्था के निदेशक प्रोफेसर कुलवंत पठानिया और शिक्षा विभाग के BEd course incharge Kuldeep Singh Katoch ने बताया कि बीएड कोर्स में पंजीकृत सभी बीएड प्रशिक्षुओं के लिए जो है सिलेबस शिक्षकों से संपर्क पर निर्धारित सिलेबस पढ़ने को लेकर वेबसाइट पर विस्तारित जानकारी पहले ही दे चुकी है। इसके व्हाट्सएप पर भी सूचना भेज दी गई है। सभी सात शिक्षकों के मोबाइल नंबर दिए गए हैं। इन नंबर पर जो है प्रशिक्षुओं रोजाना दो से चार बजे के बीच जो है चर्चा को संपर्क में कर सकते हैं। तो इन्होंने जो है वेबसाइट दी रखी है, तो इस वेबसाइट में जो है आपको जो है पूरी जानकारी जो है मिल जाएगी। तो I C D O H P U dot O R G इस वेबसाइट में जो है इन्होंने दी हुई है। तो ये बी एड प्रशिक्षुओं के लिए जो है ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। तो सात शिक्षक सात शिक्षक जो हैं उनके संवाद में रहेंगे। तो ये थी आज की अपडेट और लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ जो कि मैंने आपको बताई, छह बड़ी खबरें। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर रखें ताकि आपको आगे भी ऐसी लेटेस्ट न्यूज़ जो हमारे चैनल द्वारा मिलती रहे सबसे पहले। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी पता लग सके कि हिमाचल प्रदेश की 19 अप्रैल 2020 की जो है छः बड़ी खबरें जो है आज मैंने इस वीडियो में बताई है, तो उनको भी पता लग सके। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।